Hello and a very good afternoon to everyone. So today's lecture is going to be very very special for all of us, those who are aspiring for UPSC and also for those who knows very less about civil servants. उन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं और उन सभी के लिए भी जो बहुत कम जानते हैं civil servants के बारे में। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो आज का लेक्चर होने वाला है वो बहुत ही इमोशनली कनेक्टेड होने वाला है हमारी सिविल सर्विसेज की जर्नी के साथ। ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है देर आर पॉसिबिलिटीज़ कि अगर आप इस लेक्चर को पूरा देखते हैं, कंडीशन इज़ अगर आप इस लेक्चर को पूरा देखते हैं, if you are going to watch this lecture till end, तो हो सकता है आपकी जो डेडिकेशन है टुवर्ड्स सिविल सर्विसेज उसको थोड़ा बूस्टअप मिल जाए। या ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो वाई है कि why you want to become a civil servant, आप सिविल सर्विसेज क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, हो सकता है उस वाई का आंसर भी इस लेक्चर के बाद आपको मिल जाए, बशर्ते अगर आप ये लेक्चर पूरा देखते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं एक स्टोरी के साथ। तो ये स्टोरी है एक प्रीस्ट की, एक पंडित जी की। होता क्या है, एक गांव में एक पंडित जी बहुत आराम से अपना जीवन, बहुत सुखी सुखी अपना जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं। Once there was a priest who used to live very happily in his house in a village in a remote area. होता क्या है, एक दिन उनको पूजा के लिए किसी दूर शहर में एक घर में बुलाया जाता है और वो पूजा करने चले जाते हैं। और एट द एंड पूजा के बाद क्या होता है, उनको दक्षिणा रूप में, दान के रूप में एक बकरी दी जाती है और वो बहुत ही खुशी खुशी उस बकरी को लेकर अपने घर की तरफ चल देते हैं। रास्ते में एक बहुत ही घना जंगल पड़ता है, डेंस फॉरेस्ट। उस घने जंगल में तीन चोर रहते हैं और वो आते हुए पंडित जी को देखते हैं कि पंडित जी बहुत अच्छी बकरी को लेकर जा रहे हैं। तो उनके मन में आता है कि कैसे पंडित जी से इस बकरी को चुरा लिया जाए या फिर हथिया लिया जाए, कैसे उनको डिसीव किया जाए। तो मन ही मन प्लान बनाते हैं, तीनों चोर आपस में प्लान बनाते हैं उस बकरी को उनसे हथियाने का। तो अकॉर्डिंग टू देयर प्लान उनमें से एक चोर जाता है पंडित जी के पास और पंडित जी से जाकर कहता है, पंडित जी क्या बात है, बहुत खुश लग रहे हो, लेकिन एक दुविधा है, एक प्रॉब्लम है। आप इतने बुद्धिमान दिखाई पड़ते हो लेकिन अपने कंधे पर एक गधा टांग कर ले जा रहे हो, ये तो कोई समझदारी की बात नहीं लगती। तो पंडित जी बहुत नाराज़ होते हैं जैसी वो बात सुनते हैं कि गधा टांग कर ले जा रहे हो। पंडित जी उसको धमका कर कहते हैं कि बेवकूफ़, धूर्त हो क्या, तुम्हें दिखाई नहीं देता ये गधा नहीं ये बकरी है।
और उसकी बात को इग्नोर करते हुए पंडित जी आगे बढ़ने लगते हैं। तो चोरों के प्लान के हिसाब से फिर दूसरा चोर पंडित जी के पास आता है और फिर पंडित जी के पास जाकर बोलता है, नमस्कार पंडित जी, क्या बात है, भरे जंगल में इस कुत्ते को अपने कंधों पर लाद कर कहाँ ले जा रहे हो? तो पंडित जी फिर हैरान होते हैं और गुस्सा करते हैं और फिर धमकाते हुए उस इंसान को कहते हैं, दिमाग नहीं है, अक्ल नहीं है, ये कुत्ता नहीं बकरी है। तो पंडित जी उसको भी धमका देते हैं और फिर आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन मन में उनके थोड़ा सा डाउट पैदा होने लगता है, थोड़ा सा डाउट वो करने लगते हैं, यार पहला इंसान मिला उसने गधा कहा, दूसरा मिला उसने कुत्ता कहा। लेकिन फिर वो सोचते हैं कि हो सकता है दो मूर्ख उनको रास्ते में मिल गए हों और ऐसा हो गया हो। लेकिन फिर तीसरा चोर उनके पास आता है और फिर तीसरा चोर भी आकर कुछ इस तरीके से ही बात करता है और तीसरा चोर आकर उनको कहता है, क्या बात है पंडित जी, बहुत खुश दिखाई पड़ रहे हो, लेकिन एक बात समझ नहीं आ रही कि आप इस घोड़े को अपने कंधों पर लाद कर कहाँ ले जा रहे हो? पंडित जी बहुत क्रोधित होते हैं, बहुत गुस्सा होते हैं और कहते हैं, क्या इस नगर में सभी के सभी पागल हैं, तुम्हें दिखाई नहीं देता, ये घोड़ा नहीं ये बकरी है। लेकिन उसको धमकाने के बाद जब पंडित जी आगे बढ़ते हैं तो उनके मन में क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है कि क्या बात है, तीन लोग मिले और एक ने गधा कहा, एक ने कुत्ता कहा, एक घोड़ा कह रहा है। ऐसा भी तो हो सकता है कि वो तीनों लोग सही हों और ये हो सकता है कि जो मेरे कंधे पर है वो बकरी ना होकर के कोई बुरी आत्मा है जो दान के रूप में मुझे दी गई है और मेरे साथ छल हुआ है, धोखा हुआ है। और इतना क्वेश्चन जब उनके मन में इतने सारे क्वेश्चन जब उठने लग जाते हैं, डाउट होने लग जाता है, तो वो खुद की सोच के ऊपर डाउट करने लगते हैं कि जिसे मैं बकरी समझ रहा हूँ वो बकरी नहीं कोई बुरी आत्मा है, और जो बीच जंगल में जाकर जब मैं अकेला होऊंगा और मुझे खा जाएगी। और ये डर पंडित जी को सताने लगता है। पंडित जी क्या करते हैं, तुरंत उस बकरी को वहीं पटकते हैं और अपने घर की तरफ दौड़ पड़ते हैं। और एट the end क्या होता है, वो तीनों चोर उस बकरी को वहाँ से अपने साथ ले जाते हैं। सो, जो स्टोरी सुनाई गई, भाव ये नहीं था, पर्पस ये नहीं था कि मैं आपको कोई स्टोरी सुनाऊं। The moral of the story, जो पर्पस था स्टोरी का, वो ये था कि कभी-कभी रियल लाइफ में भी हमारे साथ ऐसा ही होता है, जिस चीज़ को हम बहुत रिस्पेक्टफुली देख रहे होते हैं, बहुत एस्पायर करते हैं, या फिर जिसके प्रति हमारे मन में बहुत श्रद्धा होती है, बहुत लगन से हम उसको अचीव करना चाहते हैं, उसके लिए भी लोग कभी-कभी ऐसे डाउट्स हमारे मन में पैदा कर देते हैं, जिससे हम खुद से क्वेश्चन करने लगते हैं कि जिस चीज़ को मैं एस्पायर कर रहा हूँ क्या वो सही भी है, या फिर हमारे सेल्फ कॉन्फिडेंस को, यानी कि हमारा जो कॉन्फिडेंस होता है खुद के ऊपर, उसके ऊपर भी डाउट आने लगते हैं कि क्या जो, क्या ये मैं अचीव कर सकता हूँ, क्या मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ, जस्ट because जो दूसरे लोग होते हैं वो हमारे मन में क्वेश्चन पैदा कर देते हैं। और उन क्वेश्चंस की वजह से होता क्या है, जिस तरीके से पंडित जी उस चीज़ को छोड़ के भाग जाते हैं और हम भी दूसरों की बातों में आकर उस चीज़ की वैल्यू ना समझते जो बहुत वैल्यूएबल है, जो इनवैल्यूएबल है, उसकी बेकदरी कर देते हैं, उसको छोड़ देते हैं या उसके प्रति हमारा डेडिकेशन कम हो जाता है और जो सामने वाला होता है उसका पर्पस फुल फुलफ़िल हो जाता है। जैसा वो चाहते थे कि हमें शक के कटघरे में खड़ा करें, क्वेश्चन पैदा करें, जिससे हम नाकाम हो जाएं अपने पर्पस में जिसको हम अचीव करना चाहते हैं। तो ये स्टोरी मैं इसलिए भी सुना रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ एक ऐसा इंसिडेंट हुआ है। वो इंसिडेंट ये था कि एक बारी आ, मैं अपने पापा के साथ किसी फंक्शन में गया और वहाँ पर कोई दूर के अंकल थे, रिलेटिव कह सकते हैं आप। तो उन्होंने एक क्वेश्चन किया, बात ही बातों ही बातों में एक क्वेश्चन किया कि आपका बेटा सिविल सर्विसेज क्यों करना चाहता है। तो उन्होंने हमारा आंसर नहीं सुना, बस उन्होंने एक तरीके से क्वेश्चन मार्क उठाया, फिर एक तरीके से मॉकरी की उस चीज़ की कि सिविल सर्वेंट सभी लोग इसलिए बनना चाहते हैं कि सबको करप्शन करना है, करप्शन की आदत पड़ गई है। हर आदमी सिविल सर्विसेज इसलिए करना चाहता है because उसे बहुत सारे पैसे हड़पने हैं सरकार के अंदर घुसकर, नहीं तो बहुत सारी प्राइवेट जॉब्स हैं, प्राइवेट जॉब्स क्यों नहीं करते लोग, सिविल सर्विस के पीछे लोग इसीलिए भागते हैं। और वो फिर वो एग्जाम्पल देने लगे because उस टाइम पर अखबारों के अंदर बहुत सारी न्यूज़ और अभी भी कभी-कभी आ जाती हैं, मीडिया उस तरीके से प्रोजेक्ट कर देता है because ऐसे इंसिडेंसेस होते रहते हैं रेगुलर बेसिस पे कि कोई सिविल सर्वेंट करप्शन करते हुए पकड़ा गया, रेड हैंडेड कॉट हुआ है, डिसीव करते पकड़ा गया, कोई फ्रॉड हुआ है। तो इस तरीके की न्यूज़ अमूमन आ जाती हैं सोशल मीडिया के ऊपर, अखबारों के अंदर। और उस time I was a beginner in UPSC, तो मुझे इन चीज़ों का इतना पता भी नहीं था। तो I was completely quiet at that point of time because I was unaware कि शायद इससे अलग भी कुछ रियलिटी है। मुझे आंसर देना ही नहीं आया कि मैं उनके क्वेश्चन के बाद या फिर जो उन्होंने खुद से ही क्वेश्चन करके आंसर दिया उसके बारे में क्या कहूँ, because I was completely unaware कि कुछ ऐसे लोग भी हैं सिविल सर्विसेज के अंदर जिन्होंने जो हमारा एक प्रेस्टीजियस लाइन है, जिसकी कल्पना, जिसकी इमेजिनेशन हम बार-बार करते हैं लबासना जाने से पहले, और वो इमेजिनेशन या फिर वो जो कोट है या वो लाइन है वो क्या है, वो है शीलम परम भूषणम, यानी कि character is the highest virtue. ऐसे लोग हैं हमारे बीच, ऐसे civil servants हैं हमारे बीच जो इस लाइन को हूबहू रियलिटी में अपहोल्ड करते हैं, समाज के अंदर इस तरीके का जीवन, इस तरीके के स्टैंडर्ड्स बनाते हैं जो इस लाइन के ऊपर हूबहू फिट होते हैं। शीलम परम भूषणम, लोग इसकी इमेजिनेशन करते हैं। हम सोचते हैं बीइंग अ UPSC एस्पिरेंट, हम इस लाइन को सोच सोच कर बहुत खुश होते हैं कि शायद इस रोड से गुजरेंगे और यहाँ पर एक सेल्फी ली जाएगी।
लेकिन ऐसे लोग हैं जो इसको सिर्फ एक लाइन नहीं समझते, इसके ऊपर हूबहू अपना जीवन जी रहे हैं, जिनके बारे में हमें बहुत कम नॉलेज होती है। अक्सर तब होती है जब हम नए नए होते हैं यूपीएससी की जर्नी में और हम उन चीज़ों को फिर रिलेट नहीं कर पाते, और हम ऐसी जगह पर जब ऐसे क्वेश्चन हमारे से पूछे जाते हैं या फिर ऐसे डाउट्स हमारे मन में क्रिएट होते हैं, एक नेगेटिव कॉनोटेशन के साथ जब सिविल सर्विसेज को जोड़ा जाता है, बेसिकली यूपीएससी को जोड़ा जाता है, तो फिर हमारी जो डेडिकेशन है वो ऐसा होता है कि धुंधली हो जाती है, उसके ऊपर बादल छा जाते हैं। और जिससे होता क्या है, जब आप जिस चीज़ को एस्पायर कर रहे हो और उसी के प्रति अगर नेगेटिविटी आपके मन में आती है तो डेफिनेटली जो आपकी डेडिकेशन है वो कम होगी ही होगी। तो इन चीज़ों से बचने के लिए कि आपकी डेडिकेशन कम ना हो, एटलीस्ट आपको ये पता तो हो कि वो पर्सनैलिटीज़ कौन है जो हमारे रोल मॉडल होने चाहिए, जिनको देख के हम एस्पायर होने चाहिए, या फिर जिनसे हमें एनकरेजमेंट मिले, या जिनको देख के और हमारा डेडिकेशन डबल ट्रिपल हो जाए कि हाँ यार देखो जैसे वो कर रहे हैं ऐसे हम करें। तो उसी के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। And one of the important thing is कि हम जो इस चीज़ के ऊपर बात करने वाले हैं वो ऐसा नहीं है कि इररेलेवेंट है, because ये जो एग्जाम्पल जिन पर्सनैलिटीज़ को आज हम देखने वाले हैं वो हमारे एसे के लिए और एथिक्स पेपर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। Because जब भी हम एडमिनिस्ट्रेटिव हीरोज़ के बारे में बात करेंगे तो हमारे पास एग्जाम्पल्स तो हों एथिक्स के अंदर लिखने के लिए, ऐसे पेपर के अंदर लिखने के लिए, जहाँ पर हम अपनी बात को वेटेज दे पाएंगे विद these examples. तो इन्हीं एग्जाम्पल्स को स्टार्ट करते हैं with one of the famous personalities. सबसे पहली पर्सनैलिटी हम देखने जा रहे हैं एंड वो है respected Durga Shakti Nagpal IAS। Durga Shakti Nagpal के बारे में करंटली जो सिचुएशन है, करंटली वो एक डेप्यूटी सेक्रेटरी की पोस्ट पे हैं department of commerce within the government of India, और उनके जो हस्बैंड हैं वो हैं आईएएस अभिषेक सिंह। ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं इसलिए दे रहा हूँ because ये आजकल थोड़ा न्यूज़ में रहता है आईएएस अभिषेक सिंह, because ये सिविल सर्वेंट कम एक्टर हैं। एक गाना इन्होंने शूट किया था, उसके अंदर एक्टिंग वैक्टिंग की थी और थोड़ा सा और न्यूज़ में आजकल है, तो इसी वजह से एक एडिशनल इन्फो की वजह से मैंने इनको यहाँ पर पुट किया है। अदरवाइज़ हम देखने वाले हैं दुर्गा शक्ति नागपाल को, इनके बारे में देखने वाले हैं कि इनको हम पढ़ क्यों रहे हैं और इन्होंने ऐसा क्या किया था। बात है 2013 की, जब ये गौतम बुद्ध नगर एक यूपी का डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर एसडीएम के तौर पर सदर नोएडा के अंदर पोस्टेड थी और वहाँ पर एक बहुत बड़ा इशू था। वो इशू था इलीगल सैंड माइनिंग का on the banks of Yamuna and Hindon river. उनके बैंक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा इलीगल सैंड माइनिंग होती थी और आसपास के विलेजर्स तो थे वो बहुत परेशान थे। उन्होंने बहुत कंप्लेंट्स भी की थी, कंप्लेंट्स भी की, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया गया, या फिर एक्शन लिया गया तो इस तरीके से लिया गया कि उसका कोई आखिरी में आउटकम नहीं आया और वो जो सैंड माइनिंग थी वो परसिस्टेंट थी। और जब इनकी पोस्टिंग हुई तो कहते हैं इन्होंने प्लानिंग करके रात रात में जग के रात को रेड लगाई और इस तरीके से सभी को पकड़ा, जितने भी सैंड माफियाज थे अभी जो भी कनेक्टेड थे। और ये भी एलिगेशंस हैं कि वहाँ पर पॉलिटिकल सैंड माफियाज और कुछ विलेजर्स आपस में मिले हुए थे, एक तरीके से नेक्सस बना हुआ था। कुछ civil servants का भी आपस में नेक्सस बना हुआ था। इतने सारे एलिगेशंस थे, उन सब के बावजूद इन्होंने वहाँ पर रात रात भर जगकर रेड लगाई, उन सभी को पकड़ा और फिर इन सारी चीज़ों को कर्ब किया। उसके बावजूद, इन सारी चीज़ों को करने के बावजूद उनके साथ हुआ क्या, उनको सस्पेंड कर दिया गया। जब उनको सस्पेंड किया तो कहते हैं कि जो यूपी आईएएस ऑफिसर्स थे उन्होंने डिमांड किया उनको इनके सस्पेंशन को रिवोक करने के लिए। यहाँ तक कि सिर्फ जो ऑफिसर्स थे उन्होंने नहीं, बल्कि जो लोकल्स थे, जो विलेजर्स थे, जो आसपास नदी के किनारे रहते थे, उन्होंने प्रोटेस्ट किया कि उनको वापस से रीइंस्टेट किया जाए उनकी पोस्ट के ऊपर और जल्दी से जल्दी उनके सस्पेंशन को रिवोक किया जाए। और उनका सस्पेंशन 1.5 मंथ्स तक चला। और उस सस्पेंशन के दौरान जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि उस उनके सस्पेंशन के दौरान और उस पूरी एक्टिविटी के दौरान, उस पूरे एक्शन के दौरान उनके साथ ऐसी ऐसी घटनाएँ हुई जिनके बारे में अक्सर अखबारों में या फिर जो स्टॉक्स के अंदर भी इन्होंने शायद उसके बारे में बात की है कि गून्स ने, सैंड माफियाज ने या तो उनकी फैमिली मेम्बर्स को या फिर उन्हें रोक कर खुली वार्निंग दी, डेथ थ्रेटनिंग्स दी उनके पेरेंट्स को या फिर इनको एक गन दिखाकर कि अगर इस केस में अगर उन्होंने फर्दर कुछ और आगे कार्रवाई की तो अच्छा नहीं होगा उनकी फैमिली के लिए और उनकी लाइफ के लिए भी। तो इस इस तरीके से उनको डराया धमकाया गया, पॉलिटिकल प्रेशर बनाया गया, सस्पेंशन भी हुआ, लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी। तो ये क्या शो करता है, क्या डिपिक्ट करता है? ये शो करता है कि किस तरीके से अभी भी करेज civil servants के अंदर बाकी है, ज़ीरो करप्शन अभी भी बाकी है, एक कंपैशन वाली भावना अभी भी बाकी है कि हाँ लोगों ने अगर कुछ कहा है तो उसको रिजॉल्व करना है, उनकी प्रॉब्लम को दूर करना है, उनके दर्द को समझा। तो this is how civil servants are doing effortlessly. वो रात दिन एक कर रहे हैं ताकि लोगों की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सके। सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ करप्शन करप्शन जैसा मीडिया के अंदर प्रोजेक्ट किया जाता है कि सिर्फ करप्टेड ही हैं civil servants, ऐसे भी हैं जो अपनी जान जोखिम में डालकर ऐसी ऐसे इस इस तरीके से सोसाइटी को सर्व कर रहे हैं। अब इसी के बाद इसी सीरीज़ में हम देखते हैं mister Ashok Khemka, respected sir Ashok Khemka I A S, currently serving as public secretary in Haryana in Haryana cadre in department of science and technology. ये थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैंने ऐसी ही ली है, इसको अगर साइड में करें, इस इंफॉर्मेशन को डालने का एक ऑब्जेक्टिव है, एक पर्पस है, वो ये है कि अभी इन्होंने कुछ रिसेंटली कुछ दिनों पहले एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट के अंदर उन्होंने एक बात की थी मिस्टर अशोक खेमका ने कि straighten trees are cutted down first, यानी कि जो सीधे पेड़ होते हैं अक्सर वो जल्दी काट दिए जाते हैं। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा था because जो इनकी बैचमेट्स हैं वो आज बहुत ही हाइयर पोस्ट के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे पोस्टेड हैं। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर सेक्रेटरीज लेवल पे, मिनिस्ट्रीज़ के अंदर वहाँ पर पोस्टेड हैं। और ये अभी भी हरियाणा काडर में एज प्रिंसिपल सेक्रेटरी, वो भी डिपार्टमेंट साइंस एंड टेक उसके अंदर पोस्टेड हैं। उसी वजह से जब उनके बैचमेट्स को वहाँ पर प्रमोशन मिला तो उन्होंने ऐसा ट्वीट किया था, तो that is why I have taken this line. इनके बारे में इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें ये पता होना चाहिए, being a civil servant, being a UPSC aspirant, कि ये जो है 29 इयर्स की सर्विसेज में 54 टाइम्स ट्रांसफ़र इनका हो चुका है, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। ऐसा इसलिए इनके साथ हुआ because इन्होंने बहुत सारे स्कैम्स के अंदर विसल ब्लोइंग की। For example Robert Vadra DLF land grab scam, protection of hill areas के बारे में हमेशा बात करते हुए आए हैं, जहाँ पर भी ये प्रेजेंटली पोस्टेड हैं। तो इस इस तरीके से ये पूरी इंटीग्रिटी के साथ, ज़ीरो करप्शन टेंडेंसी के साथ अपना काम अभी भी कर रहे हैं। भले ही इनके साथ इतना बुरा हो चुका है, प्रमोशन नहीं हुआ, इतनी बार ट्रांसफ़र झेल चुके हैं। इनकी फैमिली के ऊपर क्या बीती होगी, बार बार जब इंसान को ट्रांसफ़र होना पड़ता है इधर से उधर, तो साथ ही साथ फैमिली भी सफ़र कर सकती करती है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से एक civil servants अभी भी सोसाइटी को सर्व करने की हिम्मत रखते हैं। अब इसके बाद हम देख लेते हैं mister I S Athar Aamir Khan. इनके बारे में जो बात है वो ये है कि इन्होंने भीलवाड़ा राजस्थान के अंदर चाइल्ड मैरिज को फाइट किया और रिवैम्प किया वहाँ के एजुकेशन सिस्टम को। आप देख सकते हैं कैसे लोगों के साथ मिलकर ये मीटिंग्स ले रहे हैं, जो गांव के पंच हैं या फिर पुलिस अथॉरिटीज़ हैं, उन सब के साथ मिलकर कैसे लोगों से बातचीत कर रहे हैं, वार्तालाप कर रहे हैं, इंटरेक्शन कर रहे हैं, ताकि इन सारी चीज़ों के ऊपर, चाइल्ड मैरिजेस के ऊपर लगाम पाई जा सके और एजुकेशन सिस्टम को रिवैम्प किया जा सके। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से, कितनी ह्यूमिलिटी के साथ, कितनी डेडिकेशन के साथ ये एक एक स्कूल में गए, वहाँ के बच्चों से मिले, वहाँ की प्रॉब्लम्स को समझा, और फिर इस तरीके से जब ऐसे ऐसे एग्जाम्पल सेट होते हैं तो फिर वो जो बातें कही जाती है ना कि कोई civil servants कहीं से अगर ट्रांसफ़र जब होता है किसी का तो लोग वहाँ के रोते हैं, तो जेन्युइनली ऐसा इसके इन केसेस में होता है जहाँ पर civil servants इस तरीके से पूरी ईमानदारी के साथ काम करते हैं, कंपैशन शो करते हैं, एम्पैथी दिखाते हैं। तो ऐसी ऐसे सिचुएशन सिर्फ एक इमेजिनेशन नहीं है, ऐसी ऐसी एग्जाम्पल्स एक सिर्फ एक इमेजिनेशन नहीं है, इन रियलिटी ऐसा हो रहा है। हम देख सकते हैं किस तरीके से ये इंसान mister I S Athar Aamir Khan पूरी डेडिकेशन के साथ, पूरे कंपैशन के साथ अपना काम कर रहे हैं। इनके बाद हम देखते हैं जो बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है, आ, हो सकता है बहुत कम लोगों को इनके बारे में पता हो, और हो ये भी हो सकता है कि बहुत सारे लोग इनको जानते भी हों, और ये है मिस्टर अवनीश सारन आई ए एस। इनके बारे में बताने से पहले इनके बारे में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, वो ये है कि इनके बारे में कहा जाता है कि टेंथ में इनके 44 परसेंट थे थर्ड डिवीज़न, ट्वेल्थ में आई थिंक 60 परसेंट के आसपास, not exactly मुझे पता नहीं कि 60 परसेंट थे, लेकिन इसी के आसपास थे। और ग्रेजुएशन के अंदर भी इनके 60 परसेंट के आसपास ही मार्क्स थे। फिर इसके बाद कहते हैं इन्होंने सी डी एस ट्राई किया, उसमें इनका नहीं हुआ। C P F assistant commandant का एक एग्ज़ाम होता है, उसमें नहीं हुआ, उसमें फेल हुए। फिर दस बार स्टेट की जो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन होती हैं उसमें लगातार दस बार फेल हुए, यानी कि बारह बार तो अभी फेल हो चुके हैं। फिर UPSC का अटैम्प्ट इन्होंने दिया, उसमें फ़र्स्ट टाइम नहीं क्लियर हुआ तो थर्टीन बार फेल। लेकिन UPSC के सेकंड अटैम्प्ट में फिर उन्होंने UPSC क्लियर किया, यानी कि थर्टीनथ तेरह बार फेल होने के बाद इन्होंने UPSC क्लियर किया। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है इनके बारे में, जो बहुत ऑथेंटिक है, बिल्कुल रियल है कि इस तरीके से, इस इस तरीके से ये यहाँ तक पहुँचे। और यहाँ पहुँचने के बाद जो इन्होंने काम किया वो भी सराहनीय है। इन्होंने क्या किया, जहाँ पर ये पोस्टेड थे वो इलाका था छत्तीसगढ़ का, जहाँ पर बाइगा एंड गोंड ट्राइब्स रहती हैं। वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, जो एम्बुलेंसेस थी वो उनके घरों तक नहीं पहुँच पाती थी, because जो पैसेजेस थे बहुत ही संकरे थे, बहुत ही नैरो पैसेजेस थे उनके घरों तक जाने के लिए, कोई रोड नहीं थी, अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं थी कि एंबुलेंस प्रॉपरली वहाँ तक चली जाए, और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता था पेशेंट्स को, खासकर जब वुमेन प्रेग्नेंट होती थी तो लेबर पेन की वजह से जो बार बार इश्यूज़ होते हैं उन सारी चीज़ों के बारे में, डिलीवरी के बारे में, या फिर और भी कोई अगर ऐसा इमरजेंसी टाइप कोई केस है तो एंबुलेंस वहाँ नहीं पहुँच पाती थी। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बाइक एम्बुलेंसेस बनवाई, बाइक एम्बुलेंसेस ट्राइबल्स के घर तक पहुंचवाई, जिससे क्या हुआ कि मेडिकल कॉस्ट 90 परसेंट कम हुई उन लोगों की। और उस बाइक का नाम इन्होंने रखा सांगी एक्सप्रेस, फ्रेंड एक्सप्रेस, आप उसको देख सकते हैं। इस तरीके की बाइक उन्होंने बनवाई सांगी एक्सप्रेस। और ये मॉडल इन्होंने लिया था जो वहाँ पर आर्म्ड फोर्सेस या फिर सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस की जो बटालियंस वहाँ पे थी ट्राइबल रीजन्स में, उनके पास ऐसी बाइक होती थी। तो उन्होंने आर्मी से आर्म्ड फोर्सेस का जो एक तरीके से सेटअप था बाइक एंबुलेंस का, उसी को कॉपी करके इधर इनकलकेट किया। यानी कि उन्होंने सोचा जब आर्मी के पास, आर्म्ड फोर्सेस के पास ऐसा है तो क्यों ना सिटीजन्स के पास भी होना चाहिए। तो इस तरीके से इन्होंने वहाँ से वो मॉडल उठाया और इस तरीके से फिर लोगों के घरों तक, ट्राइबल्स के घरों तक बाइक एम्बुलेंसेस पहुँचाई, और जिसका नतीजा क्या हो, 90 परसेंट मेडिकल कॉस्ट रिड्यूस हुई उन लोगों की। तो कितनी बड़ी बात है अपने आप में, अगर आप बहुत सेंसिटिवली इस चीज़ को देखते हैं, कितना बड़ा इशू होता है कि आपके घर में कोई बीमार है और एंबुलेंस नहीं आ पाती, और एंबुलेंस ना आने की वजह से अगर किसी की डेथ हो जाती है या फिर डिलीवरी के टाइम पे अगर वुमेन की डेथ हो जाती है तो कितने बड़े इश्यूज़ हैं। अगर आप बहुत सेंसिटिवली सोचोगे तो अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट था मिस्टर अवनीश सारन का। अब इसके बाद बात करेंगे, वो है मिस ए श्री देव सेना आईएएस।
तो इनके बारे में बता दूँ, ये है DC of Peddapalli district Telangana. उस टाइम डीसी थी, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थी पेडापल्ली डिस्ट्रिक्ट की, जो तेलंगाना में है। इन्होंने वहाँ पे क्या किया, उस टाइम पे उस डिस्ट्रिक्ट को one of the dirtiest district कहा जाता था, because वहाँ पे सैनिटेशन के बहुत बुरे हाल थे, हाइजीन के नाम पे वहाँ पे कुछ भी नहीं था और मलेरिया बहुत बुरी तरीके से फैला हुआ था, because बहुत ज़्यादा वाटर फ्लॉगिंग हो जाता था। तो उन्होंने क्या किया, एक साल के अंदर अंदर उसको क्लीनेस्ट डिस्ट्रिक्ट का अवार्ड दिलवाया अंडर नेशनल स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वे 2019। उसको क्लीनेस्ट डिस्ट्रिक्ट बनवाया एक साल के अंदर। वो उन्होंने कैसे किया, इन्होंने स्टार्ट किया soak pit construction to prevent seasonal diseases under Swachh Friday programme. एक फ्राइडे के दिन प्रोग्राम चलाया कि हर फ्राइडे को इस इस तरीके से सोक पिट कंस्ट्रक्शन करवाए जाएंगे और क्लीनलीनेस ड्राइव्स करवाई जाएंगे, और भी बहुत कुछ किया। उससे क्या हुआ कि सब्सटेंशियल डिक्रीज़ हुआ डेंगू के अंदर। और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इन्होंने सोक, सोक पिट कंस्ट्रक्ट करवाए। यहाँ तक कि हैंड पंप्स के साथ भी इन्होंने सोक पिट कंस्ट्रक्शन करवाए, because hand pump से जो पानी आए वो इधर उधर कहीं जाकर इकट्ठा ना हो, रादर सोक पिट के अंदर जाकर परकोलेट भी हो, वाटर का लेवल भी इंक्रीज़ करे और बीमारियां फैलने से भी बचाए। टॉयलेट के साथ कनेक्ट करवाए, हाउस होल्ड का जो आउटलेट है उसके अंदर। तो पूरा का पूरा इस तरीके से इन्होंने पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट में I think more than fifty thousand soak pit construct किए गए उनके टाइम पीरियड के दौरान। उसकी वजह से उन्होंने वो अचीव किया कि 2019 में उनको नेशनल स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वे के हिसाब से one of the cleanest city का अवार्ड मिला। तो इस तरीके से इनका पार्टिसिपेशन रहा। तो इस तरीके से अगर हम एग्जाम्पल्स को देखेंगे तो डेफिनेटली जो हमारा एक तरीके से पर्सपेक्टिव है, जो हम सोचते हैं civil servants के बारे में, वो डेफिनेटली चेंज होगा। हमें अच्छा फील होगा, हमारा सर और ऊपर और ऊंचा हो जाता है जब हम UPSC की तैयारी कर रहे होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं मिस्टर भूपेश चौधरी। अब ये एग्जाम्पल जब मैं लिख रहा था तो डेफिनेटली जो नॉर्थ ईस्ट इलाके के लोग हैं आप उनकी प्रॉब्लम को समझ सकते हैं, लेकिन ये बंदा उधर का नहीं था। Bhupesh Chaudhary north east side के ना होकर भी वहाँ के लोगों की प्रॉब्लम्स को समझ कर और कुछ ऐसे सॉल्यूशंस निकालते हैं जो आप अभी देखेंगे तो अपने आप में कहेंगे कि हाँ यार क्या काम किया इस बंदे ने। तो बात कर लेते हैं मिस्टर भूपेश चौधरी की। ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे सिहा डिस्ट्रिक्ट मिज़ोरम के। इन्होंने क्या किया, आप समझ सकते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट में टूरिज़्म की कमी तो है ही, just because of transportation unavailability. Tourism है लेकिन इतना नहीं है। अगर वहाँ कोई सोर्स है इनकम का वो है सिर्फ फार्मिंग, और फार्मिंग ही आप समझ सकते हैं कि इंडिया में फार्मिंग की स्टेटस क्या है। अब फार्मिंग के ऊपर अगर वो अपना जीवन जी रहे हैं और फार्मिंग ही बहुत बुरी होती है, कल्टीवेशन ही बहुत बुरा होता है, तो क्या फ़र्क पड़ेगा उनकी डेली लाइफ के ऊपर, कैसे वो अपने बच्चों को एजुकेट करवाएंगे, कैसे, इतनी सारी प्रॉब्लम्स इन सारी चीज़ों के साथ जुड़ी हैं फार्मिंग के साथ। तो उन्होंने क्या किया, वहाँ के जो फार्मर थे जो चिल्ली कल्टीवेशन करते थे, उन्होंने चिल्ली कल्टीवेशन के करने वाले फार्मर्स की इनकम को 14 टाइम्स बढ़ाया via existing schemes and making cooperatives, यानी कि जो सिर्फ एग्जिस्टिंग स्कीम्स थी उन्हीं की बदौलत 14 टाइम्स बढ़ा दिया। और उसकी वजह से, और ये इंटरेस्टिंग बात ये है कि उन्होंने सिर्फ 15 lakh was this was done by spending as little as 15 lakh and with right mentality. दो साल के अंदर उन्होंने 14 टाइम्स उनकी इनकम को बढ़ाया। और आप इस चीज़ को बेटर इंडिया वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं। Most of the example I have taken from Better India website. आप भी the better India dot com को देख सकते हैं अगर और एग्जाम्पल आपको लिखना है अपनी कॉपी के अंदर इन शॉर्ट, because ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एग्जाम्पल कोट करो। और इस तरीके से इन्होंने वहाँ के फार्मर्स की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करा। 14 टाइम्स इनकम बढ़ाना कोई मजाक बात नहीं है। You can, you can't imagine 14 times किसी की इनकम अगर बढ़ती है तो उसको कितनी खुशी मिलती होगी। सो, ये शो करते हैं कि कैसे काम किया जाता है, क्या एक करेज होती है, क्या स्पिरिट होती है, क्या डेडिकेशन होती है कि हाँ यार जो कॉमन सिटीजन है, जो फार्मर्स हैं, उनके फेस पर कैसे स्माइल लाई, लाई जा सके। अब इसके बाद इसी सीरीज़ में हम आगे देखते हैं मिस्टर ओम कसेरा। अब ओम कसेरा की जब बात होती है तो ये है डीएम ऑफ कोटा राजस्थान। कोटा एक डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान के अंदर, वहाँ पर ये डीएम थे और डीएम थे पेंडेमिक के दौरान। तो इनके बारे में पॉपुलैरिटी है वो ये है कि बच्चों ने ट्विटर के ऊपर thank you DM Kota लिख के ट्रेंड करवाया था। क्यों करवाया था? Because Covid के दौरान जब लॉकडाउन लगा, because Kota के अंदर ना बहुत सारे आईआईटी जेई और नीट की तैयारी करने के लिए बच्चे जाते हैं, और वहाँ पर ऐसा है, because I was also there when I was preparing for IIT, तो वहाँ पे ऐसा है कि लोग ना जैसे दिल्ली के अंदर है कि कुक लगा लिया और ख़ुद से खाना प्रिपेयर करवा रहे हैं घर के अंदर, वहाँ ऐसा नहीं है। इन 95 टू 96% केसेस बच्चे हमेशा मेस में खाना खाते हैं। तो लॉकडाउन के अंदर क्या हुआ, मेस वर्कर्स की छुट्टी हुई, मेस बंद हो गई, तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई। जो स्टूडेंट्स वहाँ पे फंस गए, जा नहीं पाए घर, तो जब वो सारे वहाँ फंस गए और खाने की बहुत प्रॉब्लम होने लगी और इन सबको अपने घर भी जाना था और लॉकडाउन था, उसके अंदर इन्होंने एक बहुत ही बोल्ड और करेजियस इवैक स्टेप लिया और इवैक्यूएशन करवाया नियरली 50,000 स्टूडेंट का पेंडेमिक के दौरान। और फिर इस तरीके का रिएक्शन आया। आप समझ सकते हो कि जब स्टूडेंट ऐसे रिएक्शन करें, इस तरीके से रिस्पेक्ट करें आपकी, तो कितनी प्राइड वाली बात होती है एक civil servants के लिए।
आप इसको और देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने चेकअप करवाया। फिर ट्रेन में जब बैठ गए स्टूडेंट्स, वहाँ पर भी गए, सारी चीज़ों को देखा कि सब प्रॉपरली हो रहा है, पूरा का पूरा सैनिटाइजेशन का ध्यान रखा जा रहा है। फिर जो एट the end हुआ कि बच्चे अपने घर आराम से पहुँच गए और घर जाने के बाद जो वर्ड्स ऑफ एप्रिसिएशन हो लोगों ने चलाए ट्विटर के ऊपर, thank you DM Kota सबसे ज़्यादा ट्रेंड हुआ उस टाइम। तो आप देख सकते हो कि social media is often use to bring out inconsistencies in government policies, लेकिन इस केस में क्या हुआ, outpouring and appreciation of love and respect of Kasera is heartening. तो आप देख सकते हो किस तरीके से लोगों से कनेक्टेड है, लोगों की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर रहे हैं कुछ civil servants आज भी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ करप्शन ही करप्शन है। अब इसके बाद जो एग्जाम्पल है, ये तो अपने आप में बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। इससे तो कई लोग शायद मोटिवेटेड हो जाएं बहुत ज़बरदस्त तरीके से, क्योंकि जब मैंने पहली बार इनके बारे में सुना था कि इन्होंने ऐसा ऐसा किया था, तो एक फ़िल्म की तरह लगता है, एक ऐसा फीलिंग आती है कि यार इसने बंदे ने तो फिल्म ही तैयार कर दी अपने आप ही। तो इनके बारे में है ये मिस्टर आर्मस्ट्रॉन्ग पेम आईएएस। इनको मिरेकल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है मणिपुर के अंदर। ऐसा इसलिए 2012 के अंदर इन्होंने एक 100 किलोमीटर की रोड बनवाई थी without any help of government, यानी कि गवर्नमेंट की हेल्प के बिना एक रोड बनवाई, वो भी 100 किलोमीटर की। 100 किलोमीटर की रोड बनवाना बिना गवर्नमेंट की हेल्प के, आप समझ सकते हो कितना बड़ा टास्क होता है। इन्होंने क्या किया, जब गवर्नमेंट ने मना कर दिया, when government refused for funds, इन्होंने लोगों, लोगों से बातचीत की, वहाँ के आम लोगों से बातचीत की और अपने प्लान को प्रपोज़ किया उनके बीच में। और लोगों के अंदर भी जो जोश था, इन्होंने जो जोश उनके अंदर डाला, because इन्होंने खुद भी उसके अंदर डोनेशन की थी I think 5 lakh के राउंड, और इन्होंने सबसे कुछ कुछ अमाउंट लेके, सबसे जो जितना कर सकता है उतना अमाउंट लेकर के एक फ़ंड बनवाया। उस फंड के बेसिस पे खुद से जो डोनेशन कलेक्ट हुई उससे ही इन्होंने रोड बनवाई, और जो लेबर्स, लेबरर्स उसमें लगे वो खुद विलेजर्स लगे, और ये साथ में वहाँ पार्टिसिपेट किया इन्होंने मिस्टर आर्मस्ट्रॉन्ग पेम ने जब रोड बन रही थी। और आउटकम आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की रोड अभी ये दिखाई देती है, और ये है मिस्टर आर्मस्ट्रॉन्ग पेम। तो इस तरीके का काम इन्होंने किया था बिना गवर्नमेंट की हेल्प के। तो वहाँ के लोगों के लिए ये एक मिरेकल मैन है। तो मणिपुर में लोग इन्हें मिरेकल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। और अभी भी उसके बाद ये रुके नहीं, अभी भी इनके बारे में कहा जाता है कि हर वीक में, एवरी वीक में ये 10 स्टूडेंट्स को बुलाते हैं, फिफ्थ से टेंथ स्टैंडर्ड के बीच में 10 स्टूडेंट्स को डिनर पे बुलाते हैं हर वीक अपने घर में, because ताकि वो ग्लिम्प्स दे सकें बच्चों को कि कैसी लाइफ होती है एक आईएएस ऑफिसर की, ताकि वो फिर एस्पायर कर सकें आईएएस ऑफिसर बनना। तो इस तरीके से ये अभी भी, अभी भी सोसाइटी के लिए लगे हुए हैं। इसके बाद हम बात करेंगे मिस्टर अय्याज तंबोली की।
आप सोच रहे होंगे कि इतने सारे एग्जाम्पल्स इतने ज़्यादा नहीं हैं, अभी तक हम सिर्फ नाइन्थ नंबर के civil servants की बात कर रहे हैं in series. Ninth one is Ayaz Tamboli. आपको एटलीस्ट पंद्रह बीस पता होने चाहिए। शॉर्ट नोट्स के अंदर आप कहीं इनके बारे में ज़रूर लिख के रखें, because Essay के अंदर और एथिक्स के पेपर में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जब आप इन एग्जाम्पल्स को कोट करेंगे। और अगर इनके बारे में पता है तो बहुत अच्छी बात है, because ये आपको खुद से अंदर अंदर मोटिवेट करता रहेगा। अब आप जब बात सुनेंगे मिस्टर अयाज तंबोली की, ये बीजापुर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे जो छत्तीसगढ़ में, वहाँ भी यही प्रॉब्लम थी कि माओइस्ट इलाका था, नक्सल अफेक्टेड एरिया था और वहाँ पे हॉस्पिटल की कमी थी और वहाँ पे बहुत दिक्कत होती थी वुमेंस को, बिकॉ-, वुमेन को, because जब वो अपने बच्चों का इलाज करने बाहर सिटी के अंदर लाती थी, बहुत दूर ले जाकर जहाँ पर भी कोई रेप्यूटेड हॉस्पिटल था, तो उनको एक वार्निंग दी जाती थी नक्सल्स के द्वारा कि अगर आप दिन के दिन वापस नहीं आई तो हम शूट कर देंगे। यानी कि अगर दिन के अंदर इलाज हो पाया तो ठीक है, नहीं तो वापस आपको आना पड़ेगा बीमार बच्चे के साथ वापस घर। तो इस तरीके की जब सिचुएशन इन्होंने वहाँ देखी तो उन्होंने वहाँ के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल को one of the best in the state बनवा दिया। आप उसकी स्टेट देख सकते हो, कुछ इस तरीके का उसको कन्वर्ट कर दिया। तो इस तरीके से इन्होंने वहाँ के लोगों, वहाँ की वुमेन के दर्द को समझा और उनके लिए स्पेसिफिकली जो मेन पर्पस था, मेन मोटो था, वो यही था कि वुमेन को इतना ज़्यादा हार्डशिप झेलनी पड़ती है जस्ट because of society, तो उन्होंने इस तरीके से हॉस्पिटल को कन्वर्ट कर दिया कि वो आज वन ऑफ द बेस्ट है स्टेट के अंदर। तो ये थे मिस्टर अयाज तंबोली। इसके बाद बात करें, ये एग्जाम्पल हम देखेंगे ट्रांसपेरेंसी का। क्या एक पॉलिटिशियन ऐसा कर सकता? कभी नहीं कर सकता जैसा इन्होंने करके दिखाया। Just to set an example in front of public, in front of society कि civil servants ऐसा नहीं होता कि बहुत मालदार होते हैं। इन्होंने क्या किया था, ये अभी तो रिटायर हो चुके हैं, ये ex I S U Sagayam है, तमिलनाडु के अंदर ये उस टाइम civil servant थे, कलेक्टर थे। इन 2019 इन्होंने पब्लिकली डिक्लेयर किया था डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट के ऊपर अपनी वेल्थ के बारे में, और द हिंदू में ये इस तरीके से छापा गया था। और इनकी जो वेल्थ थी, Mister Sagayam has announce on the district website that he has a bank balance of rupees 7,172 rupees and a house and a house in Madurai valued 9 lakh rupees. तो ये ट्रांसपेरेंसी का एग्जाम्पल इन्होंने सेट किया पब्लिक के अंदर, सोसाइटी के अंदर। तो इस तरीके से ये सारे लोग, हमारा जो civil servants का एक रिजीम है, एक डोमेन है, उसके अंदर अपने आप में ये जो उसके स्टैंडर्ड्स को मेंटेन किए हुए हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। हमें इन लोगों के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है, और उन लोगों को भी जो हमेशा ये सोचते हैं कि civil servant is all about corruption या फिर करप्ट पीपल या फिर इनसेंसिटिव या फिर जिनके अंदर कोई एम्पैथी नहीं है, जो बहुत ही रेड टेपिज्म को फॉलो करते हैं। सिर्फ ऐसा नहीं है, हो सकता है वो एक दूसरी साइड हो इन चीज़ों की, लेकिन दूसरी साइड ये भी तो है कि यहाँ पर ऐसे लोग भी हैं जो ये सारे काम करते हैं, अपनी जान तक को जोखिम में डालते हैं just to have smile on the face of common citizen. अब इसी सीरीज़ में हम बात करने वाले हैं मिस्टर आईपीएस नवनीत सिकेरा की और आईपीएस अमित लोधा की। नवनीत सिकेरा अभी करंटली एडीजी हैं यूपी के अंदर। इन्होंने क्या किया था, मुजफ्फरनगर के अंदर जितने भी गैंगस्टर्स थे या जितना भी क्राइम फैला हुआ था उसको ख़त्म करने में इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। और इन्हीं के ऊपर भौकाल सीरीज़ बनी है, जो वेब सीरीज़ आपने अगर देखी हो तो वो इन्हीं के ऊपर बनी है। और ये है मिस्टर नवनीत सिकेरा एंड ये है मिस्टर आईपीएस अमित लोधा। इनके ऊपर भी एक वेब सीरीज़ बन रही है खाकी, जो नेटफ्लिक्स के ऊपर आने वाली है। तो मेन मोटो ये नहीं है कि इनके ऊपर वेब सीरीज़ बन रही है, वेब सीरीज़ इसलिए बन रही है because इन्होंने ऐसा काम किया है। जो आईपीएस अमित लोधा है, इन्होंने बिहार के अंदर इसी तरीके का काम किया है कि जो वहाँ के गैंगस्टर्स थे, जो गूंस थे और जो वहाँ पे क्राइम फैला हुआ था, इन्होंने भी उसको ख़त्म करने में बहुत बड़ा रोल निभाया था। तो ये इनकी बुक है एक बिहार डायरीज, उसके अंदर मेंशन है। लेकिन अभी तो ये थोड़ा न्यूज़ में आ गए हैं just because of negative reasons, वो एलिगेशन लगाया गया है इनके ऊपर। तो फ़िलहाल वो अभी एलिगेशन है, अभी उसके बारे में बात नहीं करते। अभी हमें इतना पता होना चाहिए कि किस किस तरीके से civil servants, हमारी जो वो लाइन है ना, परम शीलम भूषणम, उसको हूबहू सोसाइटी के अंदर प्रोजेक्ट करते हैं। तो इन सारी चीज़ों को जब हम देखते हैं, रियलाइज़ करते हैं, तो एटलीस्ट हमारे मन में इतना तो आना चाहिए कि हाँ यार, एटलीस्ट जहाँ पर हम जा रहे हैं, जिस डोमेन के अंदर हम घुसने वाले हैं, जिस चीज़ को हम एस्पायर कर रहे हैं, उसके अंदर ऐसे लोग भी हैं। अगर हमें पता ही नहीं होगा कि ऐसा है और सिर्फ हमें नेगेटिविटी ही प्रोजेक्ट की जाएगी, सिर्फ नेगेटिविटी से ही हमारा ताल्लुक होगा विद रिस्पेक्ट टू UPSC, तो कहाँ से वो डेडिकेशन आएगा, कहाँ से मोटिवेशन आएगा, कहाँ से आप सोचोगे कि इस तरीके से भी काम किया जाता है इन सिविल सर्विसेज। ये एग्जाम्पल्स आपको बूस्ट करते हैं, मोटिवेट करते हैं और आपकी जो सर है ना उसको और ऊंचा कर देते हैं। अगर आपसे कोई बात करे इस लेक्चर को देखने के बाद, अगर होपफुली अगर कोई बात करता है तो आप एटलीस्ट बता तो सकते हैं कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि करप्शन ही करप्शन होता है, ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने अपने घर के साथ साथ अपनी जान को भी <clears throat> जोखिम में डाला ताकि एक सोसाइटी में एक नॉर्मल इंडिविजुअल, एक कॉमन इंडिविजुअल खुश रह सके। तो इस तरीके के लोग जब हमारे बीच रहेंगे तो डेफिनेटली हम हमेशा UPSC civil services को एस्पायर करते रहेंगे। So by these words I will take your leave and and finally don't forget to share and subscribe if if you are benefiting और you find fruitful these lecture for yourself. तो इसको आप औरों से भी शेयर करो ताकि औरों को भी इन लेक्चर्स से कुछ मदद हो जाए। So this is all about this lecture.
Thank you, bye bye, take care.